नमस्ते बच्चों, कैसे हैं आप? आशा है आप स्वस्थ होंगे। मैं आपकी हिंदी विषय की अध्यापिका नीलिमा इक्का। आज मैं आपको आपकी पाठ्य पुस्तक छवि में से पाठ 18 रेफ पदेन का प्रयोग पढ़ाने जा रही हूँ। जब हम किसी पर यानी किसी वर्ण पर रेफ लगाते हैं तो हल्का सा र का उच्चारण होता है उस वर्ण से पहले, जैसे स, र, प, सर्प। यहाँ पे ये रेफ लगा हुआ है, इसलिए जैसा कि मैंने आपको बताया, जब हम किसी वर्ण पर रेफ लगाते हैं तो उससे पहले हल्का सा र का उच्चारण होता है, जैसे यहाँ हुआ सर्प। ठीक इसी प्रकार ब, र, त, न। अब हम यहाँ पे कहाँ रेफ की मात्रा लगाएंगे? त के ऊपर, और इससे पहले हल्का सा उच्चारण आएगा र का, इसलिए इसे हम पढ़ेंगे बर्तन। जब हम किसी में पदेन लगाते हैं, यानी कि किसी वर्ण पे हम पदेन लगाते हैं, तो हल्का सा उच्चारण आता है उस वर्ण के बाद, जैसे ट, र, क, ट्रक। इसे हम पढ़ेंगे ट्र, और दोनों को मिला के पढ़ेंगे ट्रक। ठीक इसी प्रकार च, क, र, चक्र, च, क्र, इसे पढ़ते हैं क्र। एक बार हम दोबारा से देखते हैं। सर्प, बर्तन, ट्रक, चक्र। अब हम रेफ और पदेन से बनने वाले शब्दों को पढ़ना सीखते हैं। पर्स, धर्म, कार्य, टॉर्च, गर्मी, दर्जन, खर्च, वर्षा, फर्श, मार्ग, व्रत, उम्र, क्रोध, ड्रम, प्रदेश, प्राणी, नर्स, प्रकाश, क्रम, प्रसाद। एक बार हम इसे दोबारा से पढ़ते हैं।
पर्स, धर्म, कार्य, टॉर्च, गर्मी, दर्जन, खर्च, वर्षा, फर्श, मार्ग, व्रत, उम्र, क्रोध, ड्रम, प्रदेश, प्राणी, नर्स, प्रकाश, क्रम, प्रसाद। बच्चों, आप इन शब्दों को बार बार पढ़ने का अभ्यास कीजिए। आपको इस पाठ से संबंधित कार्य भेजा जा चुका है। आप उसे अपनी अभ्यास पुस्तिका में लिखिए और उसे याद भी कीजिए। अच्छा बच्चों, धन्यवाद। घर पर रहिए, सुरक्षित रहिए।